Hello friends, welcome to your smart news channel. Your smart news channel में आज आपका यहाँ पे स्वागत है। इसी के साथ आज की हम बड़ी खबर लेके आए हैं जो लोकल ट्रेन से भी लेके है और नई मुंबई से भी लेके है। तो इस घटना को, इस बड़ी खबर को हम पूरा विस्तार से देखने वाले हैं, तो आप वीडियो के अंत तक बने रहें। सबसे पहले हम आज बात करते हैं कि आज सुबह का ही समय देखा जाए तो कल्याण स्टेशन पे एक मोबाइल फ़ोन चोरी करते हुए आरोपी पकड़ाया गया। इसी के साथ आज ये जो दूसरी घटना है मोबाइल फ़ोन चोरी की, वो है नई मुंबई में। दुकान से मोबाइल फ़ोन की चोरी की गई है। पनवेल में मोबाइल फ़ोन देखा जाए खरीदने के बहाने दुकान पर गए दो चोरों ने दुकानदार से बात करते करते सत्तर हज़ार रुपये के दो मोबाइल फ़ोन चोरी किया और फरार हो गए। इस मामले में पनवेल शहर पुलिस ने दोनों अज्ञात चोरों के खिलाफ मामला दर्ज किया है। बताते हैं कि शिकायतकर्ता हितेंद्र कुमार माली की लाइन और अली में देखा जाए तो मोबाइल फ़ोन की दुकान है उनका। शुक्रवार को हितेंद्र कुमार और उसका छोटा भाई प्रवीण कुमार दुकान पर ही थे। तभी एक चोर ने मोबाइल फ़ोन खरीदने के बहाने उनकी दुकान में फेस मास्क पहनकर प्रवेश किया और प्रवीण कुमार को देखा जाए बातों में उलझाकर दो मोबाइल फ़ोन चुराकर मोटरसाइकिल पर दुकान के बाहर खड़े अपने साथी के साथ वह फरार हो गया। तो इस प्रकार देखा जाए मोबाइल फ़ोन की जो चोरियां हैं वो लोकल ट्रेन पे देखा जाए जो आम जनता फ़ोन पे बात कर रहे हैं या फिर बाहर चलते वक्त कोई आम जनता फ़ोन पे बात करे तो भी छीन कर हो रही है। तो आम जनता अलर्ट रहे, सुरक्षित।